Bachelor of Naturopathy and Yogic Sciences Naturopathy मतलब कि जो natures related जितनी भी चीज़े होती हैं उससे treatment किया जाएगा साथ में ही योग का सारा लिया जाएगा जो योग साइंस है उसका सारा लिया जाता है Patients को ठीक करने के लिए जो ये course करने के दोरान जो आप सीखते हैं वो इससे ही सब कुछ related होता है दोस्तों आप कोई भी किसी भी तरह की details लेना चाते हैं inquiry करना चाते हैं किसी भी university, किसी भी college या किसी भी course के बारे में आप admission ले चाते हैं किसी भी course में आप कुछ जानना चाते हैं उसके बारे में और कुछ भी आप लिखना चाते हैं जैसे कुछ detail में आप जानना चाते हैं तो वहीं जो box है उसके अंदर अपने query को आप type करें और भेज दे हमें हम आप से personally contact जरूर करेंगे और आपके हर तरह के सवालों के जवाब हम आपको जरूर देंगे दोस्तो जिस तरह से बाकी जो medical courses आते हैं जैसे की MBBS की बात करें BDS की बात करें BAMS, BUMS या BHMS की बात करें या फिर कई सारे student BPT भी करते हैं BSC Nursing भी करते हैं ऐसे ही एक course का नाम अक्सर आपके सामने आता है और जिसमें बहुत सारे students हर साल admission लेते भी है वो होता है BNYS मतलब की Bachelor of Naturopathy and Yogic Sciences दोस्तो इस course को करने के लिए क्या eligibility है आपके 12 में कितने percent marks होने चाहिए किन subject के साथ आप pass करोगे 12 को तो आपका admission होगा कौन से अच्छे colleges है फीस क्या है इस course की इस course को अगर आप करना चाते हो तो इस college के पास में कहां से approval होना जरूरी है और साथ में अगर आप BNYS course को करना चाते हो तो क्या need clear करना आपके लिए जरूरी है और क्या इस course के साथ में ही जो MBBS का syllabus होता है वो कितना percent match करता है ऐसे कई सारी सवाल जो आपके दिल में है आज उन सभी का जवाब देने को रिष्ट करेंगे अपनी इस वीडियो के माध्यम से ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है नमस्का दोस्तों फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है काउंसलिंग इडिया और मेरा नाम है विरिंदे वर्मा जैसे आप सभी जानते हैं देश विदेश की युनिवरस्टीस, कॉलिजिस, उनके कोर्सिस को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तो BNYS कोर्स के लिए पहले आप समझे फुल फॉर्म क्या बोलती है Bachelor of Naturopathy and Yogic Sciences Naturopathy मतलब कि जो नेचर से related जितनी भी चीज़े होती हैं उससे treatment किया जाएगा साथ में ही योग का सारा लिया जाएगा जो योग साइंस है उसका सारा लिया जाता है पेशेंट्स को ठीक करने के लिए जो ये कोर्स करने के दौरान जो आप सीखते हैं वो इससे ही सब कुछ related होता है Bachelor degree एक ये कोर्स होता है इसके duration की बात करें साड़े 5 साल का total ये कोर्स है including internship internship एक साल की होती है जो करना अनिवार्य होता है वो करना compulsory है वो आप अगर नहीं करते हैं तो course invalid आपका बिल्कुल हो सकता है इस course को करने के लिए सबसे पहले तो आप ये समझ लीजे कि इसके अंदर किसी भी तरह की extra medicines और साथ में surgery का सहारा नहीं लिया जाता मतलब अगर इनका सहारा नहीं लेते है तो ठीक कैसे करते हैं तो इसमें जो patients को ठीक करने की जो पद्दिती या फिर प्रॉसेस को follow करते हैं वो होता है जड़ी बूटियों का सहारा लेना, साथ में ही उन लोगों की exercises कराना, जब आप BNYS course कर लेते हैं तो इसमें basic रूप से जड़ी बूटियों और योग द्वारा ही patients का ilाज करना सिखाया जाता है इस course को आप complete करते हैं पर उससे पहले जातर जो students होते हैं वो पहले कोशिश करते हैं कि उनका admission MBBS में हो जाए ना हो तो BDS में हो जाए या फिर BAMS, BHMS या BUMS में admission हो जाए और भी कई सारे options होते हैं बट BNYS पिछले कुछ सालों में एकदम से उभर के आया है और बहुत सारे students हर साल इसमें admission लेते हैं और course complete करने के बाद में अलग-अलग sectors में वो लोग चले जाते हैं इस course को complete करने के बाद जो आप सीखते हैं वो सीखते हैं control करना किसी की भी body को diseases को, किसके दोवारा diets के दोवारा, massage के दोवारा, exercises के दोवारा या फिर physiotherapy का सहरा लेना और भी कई तरह की चीज़े जो इसमें इस्तमाल की जाते हैं मतलब की, किसी भी उस व्यक्ति का जो बीमार है, उसके उस बीमार शरीर का job treatment करते हैं, वो सिर्फ treatment करते हैं, natural process के दोवारा natural process से ही उसको ठीक किया जाता है, यही आप पढ़ते हैं BNYS के अंदर, दोस्तो BNYS के वही चीज़े पढ़ाई भी जाते हैं अब जैसे ही आप इस course को complete कर लेते हैं, तो अपने नाम के आगे मतलब prefix as a doctor आप लगा सकते हैं, पर मैं आपको एक बात और बता दू, अगर आप चाते हैं BNYS course को करना, तो NEED तो आपको qualify करना ही होगा NEED जो एक eligibility test होता है वो complete करना किसी भी medical course के लिए अनिवार ये एक चीज़ है, अगर आप वो entrance test के लिए नहीं करते हैं, तो आप admission भी नहीं ले पाएंगे minimum 12th में आपके 50% marks होने चाहिए, और आपके पास PCB है, मतलब physics, chemistry, bio आपके पास है, तो admission इस course में आप बिल्कुल ले सकते हैं, और course complete करने के बाद, अपने नाम के आगे, आप doctor लगा सकते हैं, साथ में ही हम बात करें कि BNYS को approval कौन देता है, दोस्तों जिस तरह से कि सभी अलग-लग courses को अलग-अलग council bodies approval देती हैं, जैसे कि MBBS की बात करें तो वहाँ MCI, Medical Council of India का approval होना जरूरी है कौलिज को, साथ में BDS की बात करें तो वाँ Dental Council का approval होना बहुत ज़रूरी होता है, उसी तरह से अगर आप करते हैं BNYS किसी भी जगा से, किसी भी कौलिज से, तो वहाँ उसको IUS का approval होना बहुत जरूरी है अगर IUS का approval नहीं है आप किसी कौलिज ये उनिवरस्टी से admission ले रहे हैं, तो बहतर है आप वहाँ पे admission ना लें admission लेने का process के हम अगर बात करें तो admission दोनों तरह से आपकी admission हो सकते हैं, पर पहले आपको need qualify करना होगा, बट बहुत सारी एसी universities हैं, जो की admission देने से पहले एक entrance candidate करवाती हैं वो entrance खुद university based labels पर होता है, वो उस पर entrance candidate करवाते हैं, entrance में अगर आप qualify कर पाते हैं, तो ही वो universities आपको admission देंगी बट ऐसी बहुत सारी universities आपको मिलेगी, काफी सारी private universities भी ऐसी हैं, जो की आपको direct जितनी ज़्यादा मशक्कत आपको वहां करनी होती है, इतनी मशक्कत आपको BNYS में admission लेने से पहले नहीं करनी हो, अब बात आती है कि हम private colleges में admission लें या नहीं लें, दोस्तो वैसे तो हम हमेशा आपको बोलते हैं कि आप देखिए, जहां पर सबसे अच्छा exposure हो, मतलब कितने bedded वहां hospital है, किस तरह से exposure मिलता है, किस तरह से treatment किया जाता है, कितनी ज़्यादा वहाँ पर जो मरीज आते हैं, साथ ही कितनी ज़्यादा visit है वह मरीजों की ताकि जब आप course को complete करें तो वह practical भी आप कर सकें, ये चीजे देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है fees की हम लोग बात करें, तो किसी भी private university के अगर हम बात करें तो वहाँ पर जो fees आपको पे करनी होगी, वो 50,000 रुपे से लेकर 2,00,000 रुपे पर year तक fees आपको देनी पड़ सकती है किसी भी private university में अगर आप admission लेते हैं, बट वही अगर आप किसी government से आप करते हैं, तो fees आपकी बहुत कम होती है, लगबग ना के बराबर ही आपकी fees होती है कोर्स जैसे आप complete कर लेते हैं, किसी भी hospital को आप join कीजिए, clinic खोली ये, nursing खोली ये, बहुत सारे options खोल जाते हैं, जो options मिलते हैं बाकी के medical के students को वही सारे options आपको भी मिलेंगे तो घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है बैचलर डिगरी आप एक course complete करते हैं course complete करने के बाद में आपके सामने भी बहुत तरह की opportunities आजाती हैं, आप कोई भी किसी वी तरह का सवाल पूछना चाते हैं education को related, आप हमें comment box से अपने सवाल पूछें, हम आपको reply ज़रू करेंगे और दोस्तों अच्छा लगा हूँ आज का वीडियो हमारी वीडियो को जदे सजदा अपने दोस्तों परिजन परिमार में शेर करें, तकि वो भी आपने आपको हर तरह की जो education से अपडेट साते हैं, उनके लिए अपडेटर सेगे, बहुत बहुत शुक्या दोस्तों निवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए